Hello students, how are you? Today we will do our EVS lesson My Daily Routine. Today we will do activities related to my daily routine. आप जैसे इस लेसन में पढ़ चुके हैं, क्या पढ़ चुके हैं? Days of the week, different daily activities, क्या क्या हम डेली activities करते हैं उसके बारे में आप पढ़ चुके हैं। Sun moon and stars के बारे में आप पढ़ चुके हैं। directions कौन सी होती हैं वो पढ़ चुके हैं। clock एंड our time, ठीक है, वो आप पढ़ चुके हैं। तो ये सभी हम कर चुके हैं। तो आज हम करेंगे activities related to this. First activity हम करेंगे time. फर्स्ट activity कौन सी करेंगे हम? time, ठीक है। तो time से रिलेटेड activity में देखिए, that is given. First हमें time दिया गया है, clock बने हुए हैं, clocks are seen there and we have to write the time. We have to write the time in o'clock and in simple way. First is given here, you can see, आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी जो our hand कहाँ पर है, टू पर है। तो टू पर होने की वजह से यहाँ पे time क्या लिखा गया है, टू ओ clock एंड टू, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर हमारी जो है our hand किस पर है, टेन पर है। तो time हम क्या लिखेंगे, टेन ओ clock, ठीक है। और यहाँ पर क्या लिखेंगे, ten. Okay, next is this is eight, तो क्या time हो जाएगा, eight o'clock and time will be eight. Next is four, that is four o'clock and four. Next is given match the clock with the time shown in it. Match, हमें मैच करना है, ठीक है। यहाँ पर time कितना है, थ्री, ठीक है। तो थ्री देखिए यहाँ कहाँ लिखा है, यहाँ लिखा है, तो हम इसको इससे मैच कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट this is eleven, तो इसको किससे मैच करेंगे, इससे मैच करेंगे इलेवन से। Next here is given five, तो फाइव कहाँ है, here is five, now we will match it here. Here is nine, now we will match it here. Okay, next जो है हमारे पास आता है draw the hour hand to show the given time in each of the following. Hour hand हमें जो है शो करनी है, एक हमें करके दे रखा है, here hour, here is nine, nine o'clock, ठीक है, ये हमारे पास our hand है। अब यहाँ पे देखिए सेवन ओ clock, सेवन कहाँ आएगा हमारा, यहाँ पर आएगा सेवन, तो सेवन पर हम क्या बना देंगे, ठीक है, इस तरह से हमने सेवन पर क्या बना दी, आवर हैंड बना दी। नेक्स्ट इज इलेवन। इलेवन कहाँ है हमारा? इलेवन दिस वन, ये इलेवन है हमारा, तो इलेवन पर हम बना देंगे, हमारी ये इलेवन पर बन गई। नेक्स्ट इज फाइव, ठीक है, तो फाइव हमारा कहाँ है? दिस वन, ठीक है, तो फाइव पर बना देंगे हम, ये हमारी, ये हमारा क्या हो गया? Five o'clock. Next is eight. Eight हमें अब हमें अब हमें यहाँ पे जो है आवर हैंड भी बनानी है, मिनट हैंड भी, ठीक है। अब यहाँ पे हमें आवर हैंड भी बनानी है और मिनट हैंड भी। तो पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर, देखो मिनट हैंड हमारी क्या होती है, बड़ी होती है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले मिनट हैंड को बनाएंगे, ठीक है, मिनट हैंड को बना के उसके बाद eight, this is eight. Next is one, पहले हमने मिनट हैंड बनाई, फिर छोटी सी हमने क्या बनाई, वन की हमने बना दी, ठीक है, वन। उसके बाद नेक्स्ट इज फाइव। फाइव के लिए सबसे पहले उसी तरह ट्वेल्व से हम क्या बनाएंगे, मिनट हैंड, और फिर फाइव के लिए छोटी वाली। नेक्स्ट सिक्स, पहले हम मिनट हैंड बनाएंगे, फिर सिक्स की हमने बना दी है छोटे वाली। क्लियर। नेक्स्ट हमारे पास आता है, नेक्स्ट देखिए, draw the hour hand and the minute hand to show the given time. This is to be done by you, आपको खुद से करना है ये, ठीक है। जैसे नाइन ओ clock है, नाइन हमारा यहाँ पर है और ट्वेल्व हमारा यहाँ पर है। This is twelve, seven, this is seven and this is twelve. Okay, next is five, here is five. Five के लिए this is minute hand and this is hour hand. Okay, next is six, this is minute hand and this is hour hand. Two, this is two, this is minute hand and this is hour hand. Four, this is four, this is minute hand and this is hour hand. Okay, Now here is 3, this is minute hand and this is hour hand. 12. अब आवर हैंड तो हमारी जो है वहाँ पर आती है जहाँ पर ये होता है, ठीक है। जैसे यहाँ 3 था तो हमने 3 पर किया था, अब यहाँ 12 पे है तो 12 पर ही करेंगे हम, ठीक है। ये हमारी 12 पर ही हो जाएगी। Next is 10, here is 10, minute hand 12 and hour hand 10. Okay, you got it? Very good. All of you are very intelligent. Next we will do direction. This is our direction. Okay, हमको जो है ये 4 directions बतानी है इस पिक्चर के अंदर। यहाँ पे हमें जो है 4 दिए हुए हैं बॉक्सेस, इन बॉक्सेस में हमें direction लिखनी है। अब यहाँ पर देखिए हमारा सन जो है कहाँ पे उग रहा है। सन को हमें देखना है। सन को देखेंगे हम तो सन हमारा कहाँ पे शो हो रहा है, here is सन। तो ये वाली direction हमारी क्या हो गई, ईस्ट, ठीक है। अब इसके अकॉर्डिंग हम करेंगे, ईस्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है, हमारी क्या हो जाएगी, हमें कौन कौन सी direction लिखनी है, east, west, north, south. Now you have to complete it, which direction is east, east direction I have shown to you. Now you have to complete all the direction, which is west, which is north and which is south. You have to complete it. Next is activity is sun, moon and stars. You have to color this picture. आपको क्या करना है, इस पिक्चर को कलर करना है, किसी भी कलर से आप कर सकते हो, ठीक है। अब मेनली ये हमारे पास क्या है, ये मून है और ये हमारे पास stars हैं, ठीक है। मून और stars है ये, तो मून का कलर क्या होता है, मून का कलर हमारा होता है वाइट, ठीक है। तो मून को हम ऐसे ही छोड़ देते हैं अभी। और हमारे पास जो है stars जो है ट्विंकल होते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ब्लैक कलर, ठीक है। इस तरह से आप अंदर अंदर जो है ये ब्लैक कलर करेंगे और येलो कलर ले लेते हैं हम। जो ये stars हैं ये सारे हम येलो कलर के कर देते हैं। ये सभी stars देखिए हमने ट्विंकलिंग करते हुए येलो कलर, या आप इसके अंदर जो है सिल्वर कलर भी कर सकते हो, ठीक है। और बाकी ये सारा जो है हमारा, ये सारा किससे हो जाएगा, ब्लैक से हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप ब्लैक कलर कर सकते हो, ठीक है।
ये आपको क्या करना है, you have to colour it. Next हमारे पास आती है इवेल्युएशन, ठीक है। टेल फोर direction, आपको फोर direction बतानी है। Tell any five daily activities, you have to tell any five daily activities. Okay, इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए लाइक।